हेलो फ्रेंज फिर से एक नए वीडियो में आप सभी का स्वा गई थे तो दोस्तो आपने तो थम्नेल देखकर समझी गए होंगे कि दोस्तो फेस्बुक वीडियो पे थम्नेल कैसे लगाए जी हाँ दोस्तो अगर आप भी चाहते हैं अपने Facebook वीडियो पे थमनेल लगाना तो आप बहुत ही आसान तरीके से लगा सकते हैं तो दोस्तो इस वीडियो में आपको 2024 का बिल्कुल न्यू प्रोसेस में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने Facebook वीडियो पे थमनेल कैसे लगा सकते हैं दोस्तो वो आपका Facebook प्रोफाइल हो या तो फिर आपका Facebook पेज हो आप किसी पे भी वीडियो अपलोड करते हैं और आप चाहते हैं उसी वीडियो पे थमनेल लगाना तो लगा सकते हैं दोस्तों देखिए आपको Facebook profile या Facebook page पे वीडियो जब upload करते हैं तो आपके Facebook वीडियो पे thumbnail नहीं होता है तो आपका वीडियो सायद viral भी नहीं जा रहा होगा नहीं तो आपके वीडियो पे views increase हो रहा होगा क्योंकि अगर आपके Facebook वीडियो पे thumbnail होता है तो 100% guarantee होता है कि आपका वीडियो वायरल जाएगा आपके वीडियो पे अच्छा खासा views आना start हो जाएगा अप कुछ लोगों को तो पता ही नहीं है Facebook वीडियो पे thumbnail कैसे लगाते हैं जैसा कि अभी हमारा ये Facebook page है अभी हमारे page का नाम take saji 2m है आप लोग follow जरूर से कीजेगा और हम उपर scroll down करते हैं तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये हमारा एक वीडियो है इसमें thumbnail लगा हुआ नहीं है अप कुछ लोगों को thumbnail नहीं लगा हुआ है तो समझ में ही नहीं आएगा कि इस topic पर वीडियो है क्योंकि आज कल का लोग thumbnail ही पड़कर समझते हैं कि इस topic का वीडियो है तो वो लोग देखते हैं वोच करते हैं वीडियो को तो इस वीडियो पर thumbnail नहीं है लाइब में लगा कर दिखाऊंगा और उपर scroll down करते हैं तो अभी आपको नीचे दिख रहा होगा कि हमारे इस वीडियो पर Psalmnail लगा हुआ है जैसा कि आपको दिख रहा होगा कि हमारी इस वीडियो पर Psalmnail लगा हुआ है कि इंडिया Postpayment Bank से phone Pay Account कैसे बनाना चलाना सिखे इस तरीके से लगा हुआ है दूसरा वीडियो दिखाते हैं तो अभी दूसरा वीडियो पे भी दिख रहा होगा मीसो में समान रिटर्ण एक्सचेंज कैसे करें इस पे भी थमनेल लगा हुआ है अब ये वीडियो किसी के पास जाता है तो वो बंदा जो हमारे वीडियो को अच्छे तरीके से वोच करता है क्योंकि thumbnail ही वेटर है कि आपका वीडियो वाइरल करेगा और आपका वीडियो वाइरल जाएगा और आपके वीडियो पे अच्छा खासा व्यू जाएगा तो चली दोस्तों उसके लिए आप लोगों को क्या करना है सबसे पहले आप लोगों को back चले आना है back आने के बाद अब आपको अपने facebook वीडियो पे थमने लगाने के लिए सबसे main काम आपको अपने phone में जो है न play store app को open करके आपको अपने facebook app को update कर लेना है अगर आपका facebook app अपडेट आ रहा होगा तो अपनो facebook app को update कर लिजेगा क्योंकि इससे जो भी new update मिलने वाला होता है वो आपको update हो जाता है अब आपको update करने के बाद अब आपको अपने phone में क्या करना है chrome browser को open कर लेना है जैसे ही आप chrome browser को open कीजेगा तो यहाँ पे कुछ ऐसा interface दिखेगा अभी मैं इस वीडियो में step by step बता रहा हूँ आपको वीडियो को बिल्कुल भी skip मत कीजेगा नहीं तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा इस वीडियो में आपको 2024 का बिल्कुल new process में आपको बता रहा हूँ दोस्तो chrome browser को open करने के बाद अभी आप लोगों को यहाँ पे search करना होगा जानते क्या login facebook अगर आपने chrome browser में अपने facebook account को login नहीं किये हो तो आपके सामने कुछ ऐसा interface दिखेगा जो यहाँ पे आपको कह रहा है कि आप अपने facebook id password डालके इसे login कीजे अगर आपको password पता नहीं है तो आप अपने facebook का नाम डालके यहाँ पे forget password भी कर सकते हैं अगर आप facebook को अपने chrome browser में login किये हुए हो तो यहाँ पे आपको search करना होगा दोस्तो facebook.com हमने facebook.com search किया क्योंकि हम chrome browser में पहले से ही अपने facebook account को login कर रखे हैं इस तरीके से open कीजेगा तो आपके सामने ऐसा दिखेगा हो सके तो आपके सामने इस तरीके से दिखेगा है ना इस तरीके से दिखेगा तो आपको क्या करना है side corner में 3 dots की उपर किलिक कीजेगा और यहाँ आपको desktop side की उपर किलिक करना होगा जैसे ही आप desktop site की उपर किलिक कीजेगा तो यह desktop site में खुल जाता है कुछ इस तरीके से अभी आप लोगों को क्या करना है सबसे पहले यहाँ आपको site कोने में आपको दिख रहा होगा दोस्तो यहाँ पे profile logo उन्हीं logo की उपर आपको किलिक करना होगा तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा दोस्तो see all profiles, see all profiles की उपर किलिक कीजेगा तो आपका जितना भी Facebook पे page होगा जितना भी Facebook profile यानि Facebook ID होगा साड़ा कुछ यहाँ सो कर जाएगा तो आपको अपने Facebook profile या अपने Facebook page को select कर लेना है जिस वीडियो पे आप thumbnail लगाना चाहते है select करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को दिखेगा दोस्तो क्या करना है sidecon में अपने profile की उपर किलिक कर देना है जैसे ही आप अपने Facebook के profile पे आजाएगे या तो Facebook page यानि जो भी है आपका इस तरीके से open हो जाएगा open होने के बाद अभी आप लोगों को क्या करना है उपर scrolled on कीजेगा तो अभी आप लोगों को live दिख रहा होगा कि हमारे इस Facebook वीडियो पे thumbnail नहीं लगा हुआ है अगर आप चाहते हैं किसी Facebook वीडियो से thumbnail चेंज करना तो आप वो भी कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं लगाना तो आप लगा भी सकते हैं न तो यह हमारे Facebook वीडियो पे thumbnail लगा हुआ नहीं है तो उसके लिए क्या करना है दोस्तों Facebook वीडियो पे thumbnail लगाने के लिए आपको आप दिख रहा होगा तो कुछ इस तरीके का एंटरफेस दिखेगा अभी आपको अच्छे तरीके से दिख रहा होगा अब आपको क्या करना है अब आपको यह आपको वीडियो आप्शन के उपर आपको किलिक करना होगा यहाँ पर वीडियो आप्शन पर किलिक कीजेगा तो यहां पे आप चाहे तो अपने वीडियो की टाइटल यहां से लगा सकते हैं अच्छे तरीके से क्योंकि वो सब जो लगाते हैं वो होता है आपके वीडियो का जो होता है वो वीडियो का डिपकरिप्शन होता है तो आप अपने वीडियो के अच्छे तरीके से टाइटल यहां से लगा सकते हैं और यहां पर आपको देख रहा होगा टेग यानि कि आप अपने वीडियो को टेग लगाने के लिए यहां पर क्लिक कीजेगा आप अपने वीडियो के लिए tag अच्छे तरीके से यहां से लगा सकते हैं तो दोस्तों यह सारा कुछ यहां से भी कर सकते हैं मैं इस वीडियो में extra बता दिया हूँ यह आपके अच्छाई के लिए ताकि आप लोगों को कुछ वीडियो को देखने के बाद फाइदा हो सके अब बात आती है कि अपने वीडियो पे थमनेल लगाने के लिए या तो फिर वीडियो पे थमनेल चेंज करने के लिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा चेंज थमनेल है न आपको चेंज थमनेल की उपर किलिक करना होगा तो चलिए हम चेंज थमनेल की उप का thumbnail लेना तो वो भी कर सकते हैं अगर आप पिक्सल लाइब या किसी भी application से thumbnail बना करके रखें अपने gallery में तो आप upload image पे click कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं अपने वीडियो से कोई ऐसा आपका extra clip है जो आप चाहते हैं अपने video के clip से कोई thumbnail लगाना तो आप वो भी कर सकते हैं चूज फोर्म वीडियो से हम चाहते हैं कि दोस्तो हमारे gallery में एक thumbnail बना बनाया हुआ है तो यहाँ पे upload image पे click करते हैं जैसे ही आप upload image पे click कीजेगा तो यहाँ पे आपको thumbnail को इस तरीके से चूज कर लेना है जैसे कि हम अपने thumbnail को चूज कर लिया है कुछ इस तरीके से अब आप लोगों को क्या करना है यहाँ पर आप लोगों को दोस्तो सबसे नीचे में आपको चले जाना है देखिए सबसे नीचे में आपको लिखा हुआ रहा दोस्तों save, save करके आड़ा हुआ, लिखा हुआ, तो आप लोगों को save की उपर किलिक कर देना है, जैसे इस save की उपर किलिक कीजेगा, तो यह saving हो रहा है, तो आपको wait करना है, फिर से आपको एक बार save करना हो, save करने के लिए फिर से आपको save की उपर किलिक कर देना है, जैसे एक बार save की किसे back किसे clear कर देते हैं फिर से अपने phone में facebook app को open करके आप लोगों को दिखा देते हैं तो दोस्तो अभी आप लोगों को दिख रहा होगा अभी उस उपर scroll down करते हैं तो देख सकते हैं कि हमारे facebook वीडियो पे अच्छे तरीके से thumbnail लग चुका है अब क्या होगा हमारा वीडि उसे thumbnail change कैसे कर सकते हैं दोस्तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज मेरे भाई वीडियो को like and channel को subscribe कर दीजेगा फिर मिलते हैं किसी next वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई जैहिन वंदे मात्रम